Hello students, welcome to Amazon Academy again. जी हाँ, एक बार फिर हम Math में एक और चैप्टर का एक और प्रोफाइल और उसका Tips & Tricks लेकर हाजिर हैं आपके सामने। जी हाँ बच्चे, आज सबसे पहले हम ये बात करें कि आखिर चैप्टर कौन सा है और कौन सी उसकी प्रोफाइल है। मेरे बच्चे, ये है चैप्टर कोनिक सेक्शन, बहुत ही काम का चैप्टर आप सबको पता है, और उसमें भी आज हम जो मेनली बात करेंगे वो बात करेंगे पैराबोला की। इसमें आज हम क्या देखने वाले हैं, कौन सा प्रोफाइल है जिसके बारे में आज हम शॉर्टकट की बात करेंगे। Shortcut formula to find the length of a focal chord of parabola y square equals to 4x। इस पैराबोला की किसी भी फोकल कॉर्ड की लेंथ सीधे कैसे लिखनी है, जी हाँ, ये आज हम देखेंगे। लेकिन उसके लिए आप सबको पता है पर्दे के पीछे की कहानी। हाँ, parabola y square equals to 4x में फोकल कॉर्ड निकालने के लिए जो भी Tips & Tricks है या हमारा शॉर्टकट है, उसके पर्दे के पीछे की कहानी क्या है, पहले वो बात करते हैं। जी हाँ बच्चे, पर्दे के पीछे की कहानी में मैं छोटी-छोटी कुछ चीजें आपको बताता हूं जो बहुत काम की हैं। ये parabola y square equals to 4x है। जी हाँ, आप सब इसकी पैरामेट्रिक इक्वेशन जानते हैं, a t square two a t। तो बच्चे हम एक काम करते हैं, यहाँ पर आप सबको कुछ और ज्ञान देते हैं इसके साथ कि ये पॉइंट P मैंने लिया और से ये a t one square two a t one है। इसी तरह से ये वाला पॉइंट Q हमने पकड़ा मेरे बच्चे, और ये है a t two square two a t two. जी हाँ, अब यदि मैं आपसे कहूं कि क्या मुझे आप इस कॉर्ड PQ का लेंथ लिख सकते हैं, आप कहेंगे कहा यदि लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। दो पॉइंट है जी, दो पॉइंट से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन तो बहुत आसानी से आपको लिखनी आती है। चलिए लिखते हैं मेरे बच्चे, y minus two a t one is equals to two a t two minus two a t one divided by a t two square minus of a t one square और x minus a t one square. आप सब जानते हैं कैसे लिखा। यदि x1 y1 दो पॉइंट हमारे पास हैं, x1 y1 और x2 y2 किसी लाइन पर, तो उसका स्लोप होता है y2 minus y1 upon x2 minus x1, तो वो तो हमने स्लोप लिख दिया। y minus y1 equals to m x minus x1, line की इक्वेशन लिख दी। जी हाँ बच्चे, यहाँ पे मुझे ये a cancel होता हुआ दिख रहा है सब जगह से, 2 कॉमन आ रहा है, t2 minus t1 मुझे कैंसिल होता हुआ दिख रहा है। मुझे दिख रहा है कि इक्वेशन आती है y minus two a t one is equals to two by t one plus t two और x minus a t one square. जी हाँ, अब यहां पर यदि आप देखोगे तो मुझे दो चीजों का यहां पता चल सकता है। पहली चीज तो ये कि स्लोप ऑफ PQ, इस लाइन यानी इस कॉर्ड PQ का स्लोप मेरे पास क्या आ रहा है, two by t one plus t two. आगे से यदि पता था तो बहुत अच्छी बात है, नहीं था तो याद रखना है क्या T one T two point को ज्वाइन करने वाली कॉर्ड का स्लोप हमेशा two by t one plus t two होगा। जी हाँ बच्चे, एक और चीज यदि यहां से मैं आपसे हाँ पूछूं कि क्या बता सकते हो कि if PQ is a focal chord, कि भाई ये जो PQ है ये यदि फोकल कॉर्ड है तो आप बता सकते हो कि क्या होगा। बच्चे आप जानते हैं फोकल कॉर्ड यानी फोकस से पास होने वाली लाइन, तो फोकस S हमें पता है इस पैराबोला का a comma zero होता है, तो इसका मतलब PQ जो है वो a comma zero से पास होगी। जैसे ही यहाँ इस इक्वेशन में आप क्या करते हैं कि इस इक्वेशन में मेरे बच्चे x को a रखते हैं और y को 0 रखते हैं, तो हमारे पास जो रिलेशन आ गया है वो आ जाता है T1 T2 is equals to minus one. ध्यान रखिएगा जी हाँ, कि यदि T1 T2 point को ज्वाइन करने वाली कॉर्ड यदि फोकल कॉर्ड है तो T1 T2 का जो प्रोडक्ट होगा वो माइनस वन होगा, यानी दोनों पॉइंट के T parameter एक दूसरे के नेगेटिव रेसिप्रोकल होंगे। जी हाँ, और यदि ऐसा है तो बहुत सारी चीजें अब हमें यहां से पता चल गई हैं और हम फोकल कॉर्ड आसानी से हाँ देखकर उसकी लेंथ भी निकाल सकते हैं। लेकिन उससे पहले एक ज्ञान और देते हैं। क्या मेरे बच्चे, यदि मैं आपसे कहूं कि क्या मुझे आप किसी भी पॉइंट का पैराबोला में फोकल डिस्टेंस बता सकते हैं, आप कहेंगे बता सकते हैं। ये हाँ पैराबोला की बच्चे डायरेक्ट्रिक्स लाइन है। जी हाँ, ये डायरेक्ट्रिक्स लाइन जो है, यदि मैं इसका P से डिस्टेंस PM देखूं तो आप सब जानते हैं कोनिक का डेफिनेशन क्या, PS is equals to EPM। और यहां पर हमें पैराबोला के केस में पता है कि E की वैल्यू यानी एसेंट्रिसिटी की वैल्यू वन होती है। पैराबोला एक ऐसे पॉइंट का लोकस है जिसकी फिक्स पॉइंट यानी फोकस से डिस्टेंस और फिक्स लाइन यानी डायरेक्ट्रिक्स से डिस्टेंस का रेशियो वन होता है, यानी दोनों डिस्टेंसेस इक्वल होती है। तो मेरे बच्चे PS is equals to PM से मुझे एक चीज बड़ी मजेदार पता चलती है कि डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन आप सबको पता है कि x equals to minus a होती है पैराबोला के केस में। तो मेरे बच्चे यहां यदि मैं इस पॉइंट को n ले लूं तो आप सब जानते हैं कि जो PM है उसको हम ब्रेक कर सकते हैं क्या, PN plus आप सभी को दिख रहा है NM। अब मेरे बच्चे PN तो आपको दिख रहा है P का x coordinate है, जी हाँ, यानी वो 81 स्क्वायर है, है बिल्कुल। NM मेरे बच्चे ये लेंथ है और ये लाइन यदि x is equals to minus a है तो ये NM वाली लेंथ जो है a है, ये आ गई। तो यहां से मुझे एक और चीज पता चली कि पॉइंट P का फोकस से जो डिस्टेंस होगा, फोकल डिस्टेंस पॉइंट का, वो क्या होगा, वो होगा भैया a T one square plus a। तो ऑब्वियस सी बात है ऐसे Q का होगा a T two square plus a, x coordinate plus a। जी हाँ, तो अब यदि मुझे फोकल कॉर्ड की लेंथ निकालनी है तो कैसे निकाल सकते हैं? देखिए फोकल कॉर्ड यानी PQ, मेरे बच्चे अब मुझे फोकल कॉर्ड का लेंथ निकालना है, फोकल कॉर्ड इसका लेंथ निकालना है। इसका लेंथ यदि मुझे निकालना है, साफ साफ दिख रहा है कि मुझे निकालना है PQ। अब आप सब जानते हैं कि PQ को मैं क्या लिख सकता हूं, PS plus QS। जी हाँ, और ऐसा है मेरे बच्चे तो PS plus QS से मेरे पास ये क्या बन जाता है, PS तो अभी अभी हमने देखा P का फोकल डिस्टेंस, QS Q का फोकल डिस्टेंस, ये क्या बन जाएगा बच्चे, ये बन जाएगा आप सबको पता है कि A टी वन स्क्वायर और प्लस ए। क्यू एस क्या बन जाएगा, A T two square plus A. जी हाँ, और हम यहां से इस रिलेशन से जानते हैं कि टी टू को हम क्या लिख सकते हैं, minus one by T one. तो यहां से मेरे बच्चे ये बन रहा है A T one square plus A A मिलके बन गए टू ए, और ये बन जाएगा A by T one square. क्यों? क्योंकि टी टू की value minus one upon T one यहां रखी गई तो ये आ गई। तो बच्चे यहां पे मुझे ए तो कॉमन दिख रहा है और आपके पास लेंथ क्या आ जाती है, लेंथ आ जाती है T one square plus two plus one by T one square, यानी T one plus one by T one का होल स्क्वायर। जी हाँ, लेंथ है तो हमें क्या करना है, यहां पर इसका एब्सोल्यूट वैल्यू ले लेना है ए का, क्योंकि हो सकता है parabola y square equals to minus sixteen x हो। हालांकि ये जो हमने सारा किया है ए को पॉजिटिव मान के किया है क्योंकि ग्राफ हमने ऐसा बना है, लेकिन यदि ऐसा हो तो ए नेगेटिव हो जाएगा, फर्क नहीं पड़ेगा, हम उस केस में भी लेंथ निकाल सकते हैं, बस ए का एब्सोल्यूट वैल्यू ले लेना है। तो यदि अब आपको समझ में आ गया कि मेरे पास फोकल कॉर्ड का एक end point A T one square to A T one है, तो फिर उस फोकल कॉर्ड की length A T one plus T, हाँ, वन बाई टी वन का होल स्क्वायर हो जाती है। जी हाँ, एक और तरीके से फोकल कॉर्ड की लेंथ को देखा जा सकता है। क्या मेरे बच्चे, यदि मैं आपसे कहूं कि नहीं भाई ये जो फोकल कॉर्ड है, इस फोकल कॉर्ड का यदि एक्सिस ऑफ पैराबोला के साथ एंगल अल्फा है, तो इस केस में आपको क्या दिख रहा है कि भाई यदि ये एंगल एक्सिस ऑफ पैराबोला यानी एक्स एक्सिस के साथ अल्फा है, तो मेरे बच्चे मुझे पता है कि टेन अल्फा इस कॉर्ड का हाँ क्या हो गया, स्लोप हो गया। जी हाँ, टेन अल्फा इस कॉर्ड का स्लोप हो गया, और स्लोप तो मुझे पता है कॉर्ड का two by T one plus T two, जहां टी टू की value minus one upon T one है। तो भाई एक और काम करते हैं बच्चे, हम यहाँ पे इस लेंथ को अल्फा के टर्म में भी निकालते हैं। अब अल्फा के टर्म में कैसे निकालते हैं, जरा गौर से देखिएगा। आप सबको दिख रहा है कि टेन अल्फा किसके इक्वल, स्लोप ऑफ कॉर्ड, वो कितना, two by T one plus T two, two by T one minus one upon T one. ये क्यों, क्या किया मैंने, आप सब समझदार लोग हैं, आपको पता है कि T two minus one upon T one है। तो बच्चे मेरे यहां से मेरे पास क्या आ गया, T one minus one upon T one जो है वो किसके इक्वल आ गया, फोर, हाँ टू कॉट अल्फा आ गया। स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो मुझे यहां से दोनों तरफ स्क्वायर करके, या मैं काम करता हूं ना यहीं पर ये जो मेरे पास लेंथ है इसको एक अलग अंदाज में देखता हूं कि भैया ये T one plus one by T one के होल स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, T one minus one upon T one का होल स्क्वायर। और आप सब तो बहुत समझदार लोग हैं, फोर आ जाएगा, आएगा नहीं आएगा? जी हाँ, ए प्लस बी के होल स्क्वायर को A minus B whole square plus four A B लिख दिया। और बच्चे आप सबको पता है कि इसकी वैल्यू को अब मैं क्या लिख पा रहा हूं, इसकी वैल्यू को टू कॉट अल्फा, तो यहां से four cot square alpha plus four, four common आ गया, one plus cot square alpha cosec square alpha, यानी लेंथ मेरे पास आ गई फोर ए cosec square alpha का एब्सोल्यूट वैल्यू। ओ, मतलब क्या सीखा हमने कि यदि फोकल कॉर्ड का एंड पॉइंट AT square 280 है तो भैया A T plus one by T का होल स्क्वायर उसकी लेंथ है। फोकल कॉर्ड यदि पैराबोला के एक्सिस के साथ अल्फा एंगल बना रही है तो length of focal chord four A cosec square alpha का एब्सोल्यूट वैल्यू है। जी हाँ, अब इनमें से कोई भी एक जानकारी आपके पास है, सीधा आप फोकल कॉर्ड की लेंथ लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। जी हाँ, तो अब आगे हम क्या करने वाले हैं, देखो आगे तो कंक्लूजन लेंगे। कंक्लूजन क्या है देख लीजिए भैया, कंक्लूजन ये रहा मेरे बच्चे, क्या in parabola y square equals to 4ax, the length of focal chord whose one end point is at square 280 will be absolute value of a t plus 1 by t whole square. जी हाँ, साथ ही साथ and if focal chord is, in, uh, is inclined at an angle alpha with axis of parabola, then its length will be 4a cosec square alpha. जी हाँ, इसके एब्सोल्यूट वैल्यू। तो ये हमारा कंक्लूजन, और इन कंक्लूजन के बिहाफ पर अब क्वेश्चंस को सीधे आंसर करना है। जी हाँ मेरे बच्चे, अब अगला पहला क्वेश्चन, सॉरी, तो हमारे पास क्या आ जाता है, A one comma four is an end point of a focal chord AB of parabola y square equals to sixteen x, then length AB will be, क्या कहता है वो कहता है कि भाई ये वन कॉमा फोर जो है इस parabola y square equals to sixteen x की एक फोकल कॉर्ड है, तो आप हमें ए बी की लेंथ बता दें, यानी फोकल कॉर्ड की लेंथ बता दें। तो बच्चे इसने एक एंड पॉइंट दिया हुआ है, लेकिन हमें एंड पॉइंट टी फॉर्म में पता हो तो हम आसानी से लेंथ लिख सकते हैं। तो कोई बात नहीं, आप सब तो जानते हैं कि यहाँ एटी स्क्वायर टू एटी हमें क्या दिया हुआ है बच्चे, वो हमें वन कॉमा फोर दिया हुआ है, और हमें पता है कि फोर ए की वैल्यू यहाँ सिक्सटीन दी हुई है y square equals to four x के हिसाब से, तो ए मेरे पास कितना आ गया बच्चे, फोर आ गया। अब ए मेरे पास फोर है और मुझे एटी स्क्वायर टू एटी दिया हुआ है, तो बच्चे यहां से मुझे दिख रहा है टू, ए का value four, t is equals to four. जी हाँ, तो यहां से टी की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई, टू एटी को मैंने फोर के इक्वल किया, टी का वैल्यू मेरे पास वन बाई टू आ गया। अब फोकल कॉर्ड का लेंथ हमें पता है कितना होता है, absolute value of a t plus one by T का होल स्क्वायर। बच्चे मेरे ए की वैल्यू यहां मुझे कितनी दिख रही है, फोर, टी मेरे पास कितना आ गया, हाफ। तो भैया यहाँ हाफ प्लस उसका रेसिप्रोकल टू का होल स्क्वायर, ये बन गया five by two, five by two का square twenty five by four, four will get cancel out, हमारे पास क्या आ गया ट्वेंटी फाइव। जी हाँ, देखो कोई ऐसा आंसर है ट्वेंटी फाइव, हाँ बी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल बिंदास सही है। अगला जी मेरे बच्चे क्या है, If x minus 2y is equals to 3 is a chord of parabola y square equals to 12x, then its length will be.
Focal chord नहीं बोला है हमको, खेल रहा है हमारे साथ। हाँ बचना है, हम खेलने नहीं देंगे, खेलेंगे तो हम ही। क्या मेरे बच्चे कि यहाँ यदि देखें तो पैराबोला में भैया 4a की वैल्यू कितनी है, 12, मतलब ये भैया a is equals to कितना है, 3। और हम तो जानते हैं पैराबोला में जो फोकस होता है बच्चे वो a comma zero होता है, तो यहाँ पर a की वैल्यू 3 है और 0, तो 3 कॉमा 0 फोकस है। और हमारी ये जो लाइन है ना भाई, ये थ्री कॉमा जीरो से सेटिस्फाई हो रही है। देखो x को 3 रखो, y को 0 रखो, यानी हमारी लाइन इस फोकस से पास हो रही है, फोकल कॉर्ड है। हाँ फोकल कॉर्ड का लेंथ पूछ रहा है। ओहो, और हमें तो पता है इस पैराबोला का एक्सिस एक्स एक्सिस, इस लाइन का स्लोप tan alpha की वैल्यू, जी हाँ उसका लाइन का एक्स एक्सिस के साथ एंगल अल्फा होगा तो स्लोप tan alpha होगा ना। और हमें तो पता है यदि फोकल कॉर्ड एक्सिस के साथ अल्फा एंगल बनाती है तो लेंथ सीधे four a cosec square alpha से लिख सकते हैं। जी हाँ बच्चे, तो यहाँ मुझे इस लाइन का स्लोप यानी tan alpha क्या दिख रहा है, दिख रहा है भैया माइनस ए बाई बी से वन बाई टू, मतलब ये कि कॉट अल्फा की वैल्यू कितनी हो गई, 2। तो भैया अब यदि हम लेंथ ऑफ फोकल कॉर्ड की बात करें, फोर ए, ए का वैल्यू कितना, 3, जी हाँ फोर ए, और यहाँ आपके पास अब क्या आपको पता है कॉसेक स्क्वायर अल्फा, उसे आप 1 प्लस कॉट स्क्वायर अल्फा लिख सकते हैं, और कॉट अल्फा की वैल्यू 2 है, फोर प्लस वन फाइव, जी हाँ, और आपके पास ये आ जाता है 60, कॉट अल्फा का वैल्यू रखा 60 आ गया। क्या कोई ऐसा आंसर है? जी हाँ, पहला ही है। तो देखिए उसने हमें बोला नहीं, चालाकी करी कि फोकल कॉर्ड है, लेकिन हमने पकड़ लिया और हमने सीधा आंसर कर दिया। अगला वाला, ओहो वापस वही कह रहा है, this line is a chord AB of curve this and forms a right angle triangle, right angle isosceles triangle, right angle at the point C. ओ क्या कह रहा है, ये जो है ये इस पैराबोला की कॉर्ड है। फिर ये भी कहता है ये कॉर्ड एबी जो है एक पॉइंट सी के साथ राइट आइसोसेलेस ट्रायंगल बना रही है, और ये जो राइट आइसोसेलेस ट्रायंगल है ये पॉइंट सी पर राइट एंगल है, तो आप हमें ट्रायंगल एबीसी का एरिया बताओ। देखिए चालाकी है, ना तो फोकल कॉर्ड बोला है और ना ही पैराबोला, हमें direct y square equals to four x की फॉर्म में दिया है, तो हमें पैराबोला अभी अरेंज करना पड़ेगा और देखना भी पड़ेगा क्या ये फोकल कॉर्ड है। जी हाँ, तो अब आप समझ गए हैं, गुगली है, पोजीशन लेनी पड़ेगी। हाँ पोजीशन लेते हैं बच्चे, हम इस y square minus eight x minus six y is equals to seven को पैराबोला की फॉर्म में अरेंज करते हैं। तो भैया y square minus six y plus nine is equals to eight x plus sixteen. मैंने दोनों तरफ नाइन ऐड कर दिया ताकि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। ये एट एक्स वहां ले गए, तो अब ये मुझे y minus three का होल स्क्वायर दिख रहा है, यहाँ एट कॉमन दिख रहा है, x plus two दिख रहा है।
खेल रहा है। हाँ जी, ये खेल रहा है, लेकिन हम भी जो है कमजोर थोड़े ना है। ये एक्चुअली कह रहा है कि पैराबोला को आप ऐसे देखो, y square equals to four a x. हमने x और y notation capital X capital Y में कन्वर्ट कर दिए हैं। शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन आपको बहुत अच्छे से पता है। कैपिटल Y हमने किसको लिया है? Small y minus three. Capital X हमने किसको लिया है बच्चे? Small x plus two. हमें पता है क्या कि हमारे इस पैराबोला का जो फोकस होगा वो capital X capital Y system में किसके इक्वल होगा? ए कॉमा जीरो। यहाँ फोर ए, तो देखिए four a is equals to eight, तो ए की वैल्यू हो गई टू, यानी ये होगा टू कॉमा जीरो। कैपिटल एक्स का वैल्यू टू मेरे बच्चे, तो इसका मतलब आपको पता है कैपिटल एक्स को टू रख दो यहाँ पर। स्मॉल एक्स कितना आ गया? जीरो आ गया भैया, आया नहीं आया? जी हाँ। इसी तरह से कैपिटल वाई को आप यहाँ जीरो रख दो, तो स्मॉल वाई कितना आ गया? थ्री आ गया। ओहो, मतलब क्या मेरे बच्चे कि भाई ये जो पैराबोला हमें दिया हुआ है इसका फोकस जीरो कॉमा थ्री है, और हमारी जो लाइन है ना, देखो x को जीरो रखो y को थ्री रखो, सेटिस्फाई हो रही है। मतलब ये कि ये जो लाइन दी हुई है हमें, ये कॉर्ड दी हुई है x minus three y plus nine is equals to zero, ये एक्चुअली क्या है? ये है फोकल कॉर्ड। ओहो, अब मेरे बच्चे आप सब तो जानते हैं कि इस पैराबोला का थोड़ा सा हम विचार करें तो ये पैराबोला कुछ ऐसा नहीं दिख रहा क्या आपको? पैराबोला तो वैसा ही है जैसा होता है y square equals to four x, बस फर्क क्या है, इसका जो वर्टिक्स है वो हमें माइनस टू कॉमा थ्री दिख रहा है, माइनस टू कॉमा थ्री, मतलब ये कि ये जो वर्टिक्स पर टेंजेंट है ये x equals to minus two है और ये जो एक्सिस है ये y is equals to three. अब हमारी जो फोकल कॉर्ड हमें दी हुई है बच्चे, वो फोकल कॉर्ड ये है। फोकस हमारे पास हम निकाल चुके हैं, कितना जी? जीरो कॉमा थ्री हमारी ये फोकल कॉर्ड है। अब ये ए है, ये बी है, ठीक है। अब हमें दिख रहा है कि ए बी का लेंथ निकाला जा सकता है। क्या ये एंगल बताओगे भैया? हमारी y इक्वल्स टू थ्री वाली जो पैराबोला की एक्सिस है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, मतलब ये कि इसका ये जो एंगल अल्फा है ये एक्स एक्सिस के साथ भी अल्फा ही रहेगा। तो यहां से भी हमें दिख रहा है टेन अल्फा जो है वो स्लोप के इक्वल होगा, और स्लोप इस लाइन का हमारे पास क्या है बच्चे? वन बाय थ्री, तो टेन अल्फा की वैल्यू वन बाय थ्री है, यानी कॉट अल्फा हमारे पास थ्री है। लेंथ कितनी होगी? Four a cosec square alpha. जी हाँ, तो यहाँ ए बी यानी कॉर्ड की लेंथ क्या हो गई? Four a cosec square alpha. A कितना मेरे बच्चे, हमें पता है हम टू यूज भी कर चुके हैं। कॉसेक स्क्वायर अल्फा यानी one plus cot square alpha यानी वन प्लस नाइन। जी हाँ, ये कितना आ गया? ये टेन, ओहो एटी आ गया।
अब क्या है, क्या रहा है कि भाई ये जो ए बी कॉर्ड है ना, ये एक पॉइंट सी के साथ राइट आइसोस्लेस ट्रायंगल बना रही है। कुछ सिचुएशन ऐसी है मेरे बच्चे, देखो आप कि ये हमारा पॉइंट सी है, ये हमारी Focal Chord AB है और ये यहाँ पे राइट आइसोस्लेस ट्रायंगल बना रही है। आप सब तो अब थोड़ा छोटी सी ज्योमेट्री लगा के सीधा आंसर करने वाले लोग हैं। क्या मेरे बच्चे कि यदि ये राइट आइसोस्लेस ट्रायंगल है तो ये 45, तो ये भी 45 हो गया ना। जी हाँ, ये 45, ये 45, तो बच्चे आप सबको पता है कि ये लेंथ कितनी, टोटल एबी का लेंथ कितना है 80, तो ये लेंथ फोर, हाँ, 40 होगी, हाफ होगा नहीं होगा। और क्योंकि ये वाला ट्रायंगल भी तो राइट आइसोस्लेस है, ये 40 तो ये भी 40, यानी हमारे ट्रायंगल एबीसी का हाइट 40 है, उसका बेस 80 है, तो भैया एरिया ऑफ ट्रायंगल जो हमें चाहिए वो कितना आ गया, हाफ इंटू 40 इंटू 80, 1600, 40 का स्क्वायर। कोई आंसर है? ओहो, पहला ही है। देखिए हमने प्रॉपर पोजीशन ली और उसके गुगली को कहाँ किया है बताने की जरूरत नहीं है, आप तो समझदार ज्ञानी लोग हैं। अगला जी आपके लिए। So that's all about today's tips and tricks and shortcut of maths. जी हाँ, यस, तो be happy because of happy learning.
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.